नमस्कार दोस्तों, एम एस क्लास में आप लोग का स्वागत होता है, दिल से स्वागत। आई होप है कि आप लोग अच्छे होंगे और सही सलामत होंगे। आज का जो वीडियो है मेरे भाई सीपीसी से रिलेटेड है। 1908 में एक कानून बना था और इससे जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक जो है, जिसे हम लोग कहते हैं इंग्लिश में court by which decree may be executed, ठीक, जिसे हम लोग कहते हैं न्यायालय जिनके द्वारा आदेश निष्पादित किए जा सकते हैं। धारा नंबर जो है अड़तीस से लेकर के छियालीस में बताया गया। सही से देखिएगा, अच्छे से देखिएगा, ये सेमेस्टर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्या बहुत ही इंपॉर्टेंट है। थोड़ा जो है लॉन्ग होगा ये लेक्चर्स, क्योंकि जो है इसमें जो है थोड़ा भाई बड़ा है, सेक्शन ज़्यादा है और अच्छे तरीके से मुझे समझाना है केस वाइज, तो थोड़ा बहुत टाइम लगेगा। दस बीस से पच्चीस मिनट में आपको ख़त्म कर देंगे, ठीक। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वीडियो पे पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करिएगा, और अगर आप चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाइएगा, आपको यहाँ से बहुत कुछ बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। धारा अड़तीस में कह रहा है न्यायालय जिसके द्वारा डिक्री निष्पादित की जा सकती है, एक डिक्री या तो उस न्यायालय द्वारा निष्पादित की जा सकती है जिसने जो है इसे पारित किया है, या उस न्यायालय द्वारा जिसे इस निष्पादन के लिए भेजा गया हो। मेरे भाई ये दो तरीके से, जैसे जो न्यायालय पारित किया है डिक्री वो निष्पादित कर सकती है, या जिसके जहाँ पर वो भेजा गया है उसके द्वारा, ठीक, ये दोनों न्यायालय के द्वारा जो है डिक्री को निष्पादित किया जा सकता है। धारा उनतालीस में कह रहा है डिक्री अंतरण, जिस न्यायालय ने डिक्री पारित की है वह डिक्री धारण के जो है आवेदन पर सक्षम अधिकारता वाले किसी अन्य न्यायालय को निष्पादन के लिए भेज सकता है पूरी तरह से। और इसमें ये कह रहा है यदि वह व्यक्ति जिसके खिलाफ डिक्री वास्तव में और स्वेच्छा से निवास करती है या व्यवसाय करती है या व्यक्तिगत रूप से लाभ के लिए काम करती है, ऐसे अन्य न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र की स्थानीय सीमाओं के भीतर या पूरी तरह से, देखिए बी नंबर कह रहा है यदि ऐसे व्यक्ति के जो है पास न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के स्थानीय सीमाओं के भीतर संपत्ति नहीं है जिसने ऐसे डिक्री को संतुष्ट करने के लिए पर्याप्त डिक्री पारित की है और ऐसे अन्य न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र की स्थानीय सीमाओं के भीतर संपत्ति है, तो ऐसे नहीं माना जाएगा, ये कह रहा है, ठीक। सी नंबर कह रहा है यदि डिक्री उस न्यायालय के अधिकार क्षेत्र की स्थानीय सीमाओं के बाहर स्थित अंचल अचल संपत्ति की जो है बिक्री या वितरण का निर्देश वितरण का निर्देश देती है जिसने जो है इसे पारित किया है पूरी तरह से। चौथा पॉइंट इसमें डी है, यदि डिक्री पारित करने वाला न्यायालय किसी अन्य जो है कारण से विचार करता है जिसे वह लिखित रूप में रिकॉर्ड करेगा या डिक्री को ऐसे अन्य न्यायालय द्वारा निष्पादित किया जाना चाहिए, ये होगा। और इसमें दो पॉइंट करा, जिस न्यायालय ने एक डिक्री पारित की है वह अपने जो है स्वयं के प्रस्ताव के निष्पादन के लिए सक्षम क्षेत्राधिकारी के किसी भी अधीनस्थ न्यायालय को भेज सकता है, ये कहा गया। तीसरा पॉइंट इसमें कहा रहा है इस धारा के प्रयोजनों के लिए किसी न्यायालय को सक्षम अधिकारता वाला न्यायालय माना जाएगा यदि उसे डिक्री के हस्तांतरण के लिए आवेदन करते समय ऐसे न्यायालय के पास उस मुकदमे की सुनवाई करने की अधिकारता होगी जिसमें ऐसा फरमान पारित किया था, ठीक, उसी के पास होगी। चौथा पॉइंट इसमें कह रहा है, एक खंड में कुछ भी उच्च कुछ भी उस न्यायालय को जो है अधिकृत करने के लिए नहीं समझा जाएगा जिसने अपने अधिकार क्षेत्र की स्थानीय सीमाओं के बाहर किसी व्यक्ति या संपत्ति के खिलाफ ऐसी डिक्री निष्पादित करने का आदेश पारित करती है, उसके खिलाफ जो है नहीं किया जाएगा। ये चीज़ कहा गया रहा। धारा नंबर चालीस कह रहा डिक्री को जो है दूसरे राज्य के न्यायालयों में स्थानांतरण कैसे कर सकते हैं। जहां कोई डिक्री निष्पादन के लिए किसी अन्य राज्य में भेजी जाती है उसे जो है पूरी तरह ऐसे न्यायालय में भेजा जाएगा और उस राज्य में जो है लागू नियमों द्वारा निर्धारित तरीके से निष्पादित किया जाएगा। जो उस राज्य में नियम रहेगा, ऐसा नहीं कि दूसरे राज्य में भेजा जा रहा है तो ये यहाँ का राज्य का जो है नियम लगेगा, नहीं मेरे भाई, जिस राज्य में जाएगा वह इस राज्य के नियम द्वारा जो उसे निष्पादित किया जाएगा। धारा नंबर एक फोर्टी वन कह रहा है निष्पादन के कार्यवाही को परिणाम प्रमाणित किया जाना। उच्च न्यायालय जिस न्यायालय को जो है निष्पादन के लिए एक डिक्री भेजी जाती है वह उस न्यायालय को प्रमाणित करेगा जिसने जो है इसे ऐसे निष्पादन के तथ्य को जो है पारित किया है या वहाँ या जहाँ पूर्व न्यायालय ऐसे विफलता में शामिल होने वाली परिस्थितियों परिस्थितियों को निष्पादित करने में विफल रहता है, ये चीज़ कह रहा है। धारा फोर्टी टू अंतरित जो है अंतरिम अंतरित डिक्री के निष्पादन में न्यायालय की शक्तियाँ क्या होती है। उसे भेजी गई डिक्री को निष्पादित करने वाले न्यायालय को ऐसी डिक्री को निष्पादित करने की वही शक्तियाँ होगी जैसे कि वह स्वयं द्वारा पारित की गई हो। पूरी तरह जैसे लगता है कि मतलब जो स्वयं पारित किया हो उस न्यायालय को भी वैसे अधिकार मिलेगा, वैसे ही राइट मिलेगा। डिक्री के निष्पादन में अवज्ञा का या बाधा डालने वाले सभी व्यक्ति ऐसे न्यायालय द्वारा उसी तरह दंडनीय होंगे जैसे कि उसने जो है डिक्री पारित की ही हो, और ऐसे डिक्री को निष्पादन में उसका आदेश अपील के संबंध में उन्हीं नियमों के अध्ययन होगा मानो डिक्री वही जो है पारित की गई है। ठीक, ये चीज़ कह रहा है। टू नंबर कह रहा है उपधारा जो है फर्स्ट के प्रावधानों को जो है व्यापकता पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना जो है उस उपधारा के तहत न्यायालय की शक्तियों में उसे न्यायालय की जो है निम्नलिखित शक्तियाँ होंगी जिसने जो है डिक्री पारित की है। अर्थात देखिए ए नंबर में धारा थर्टी नाइन के तहत किसी अन्य न्यायालय को जो है निष्पादन के लिए डिक्री भेजने की शक्ति होगी। बी नंबर है धारा पचास के अधीन मृत निर्णीत ऋणी के जो है विधिक प्रतिनिधि के विरुद्ध डिक्री निष्पादित करने की शक्ति होगी। आगे देखिए सी है डिक्री की कुर्की के आदेश की देने की शक्ति होगी। जो है तीन नंबर है उपधारा टू में निर्देश शक्तियों के प्रयोग में एक आदेश पारित करने वाले न्यायालय उसकी एक प्रति उस न्यायालय को भेजेगा जिसने जो है डिक्री पारित की है, मतलब की थी।
चौथा नंबर, इस धारा की कोई भी बात उस न्यायालय को प्रदत्त करने वाली नहीं समझी जाएगी जिसे डिक्री निष्पादन के लिए निम्नलिखित शक्तियों में से किसी को जो है भेजी गई है। अर्थात ये नंबर देखिए, डिक्री के अंतरित के उदाहरण पर निष्पादन के आदेश देने की शक्ति होती है। बी नंबर में एक फर्म के खिलाफ पारित एक डिक्री के मामले में किसी भी व्यक्ति के खिलाफ इस तहत के इस तरह के डिक्री को निष्पादित करने की अनुमति देने की जो है शक्ति ऐसे व्यक्ति के अलावा जैसे कि खंड बी या खंड सी में निर्दिष्ट है, उप आदेश जो है ट्वेंटी वन के जो है नियम नंबर पचास और के नियम पचास नियम के जो है फर्स्ट में ये चीज़ कही गई है। ठीक समझ में आ रहा होगा। धारा तिरालीस कह रहा है सिविल न्यायालयों द्वारा जो उन स्थानों पर पारित डिक्री निष्पादन जिन पर जो है इस संहिता का विस्तार नहीं है, इस संहिता का विस्तार नहीं है, उस न्यायालय में कैसे डिक्री निष्पादित होगा। ध्यान दिए, भारत के किसी भी हिस्से में स्थापित किसी भी जो है सिविल कोर्ट द्वारा पारित कोई भी डिक्री जिस पर जो है इस संहिता के प्रावधानों का विस्तार नहीं है, यह भारत के बाहर केंद्र के जो है प्राधिकरण द्वारा स्थापित की जारी स्थापित या जारी किसी भी न्यायालय द्वारा जो है अगर इसे निष्पादित नहीं किया जा सकता है, जिस न्यायालय द्वारा इसे पारित किया गया था उसके अधिकार क्षेत्र में इस संहिता का विस्तार करने वाले क्षेत्रों में किसी भी न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में यहाँ प्रदान किए गए तरीके से निष्पादित किया जाएगा, ये चीज़ कहा गया है। ठीक, धारा चौवालीस में कह रहा है राजस्व न्यायालय द्वारा उन स्थानों पर पारित डिक्री का निष्पादन जिन पर जो है इस संहिता का विस्तार भी नहीं है। देखिए, उस राज्य अधिकारी राजपत्र में अधिसूचना द्वारा जो है यह घोषित कर सकती है कि भारत के किसी भी हिस्से में किसी भी राजस्व न्यायालय के आदेश जिस पर जो है इस संहिता के प्रावधानों का विस्तार नहीं है, यह इस तरह के किसी भी वर्ग के आदेशों को वो राज्य में निष्पादित किया जा सकता है यदि वे उस राज्य में न्यायालय द्वारा पारित किए गए हैं। अगर उस राज्य में न्यायालय द्वारा पारित गए हैं गए हैं तब जो है पूरी तरह से जो है निष्पादित किया जा सकता है। ठीक, धारा चौवालीस में ये बता रहा है। धारा चौवालीस ए में कह रहा है पारस्परिक जो है क्षेत्र में न्यायालय द्वारा जो है पारित डिक्री का निष्पादन। देखिए धारा चौवालीस ए में जहाँ किसी पारस्परिक जो है क्षेत्र के किसी भी वरिष्ठ न्यायालय के किसी भी जो है डिक्री को प्रमाणित प्रति जिला न्यायालय में दायर की गई है, डिक्री को भारत में निष्पादित किया जा सकता है, जैसे कि जो है यह जिला न्यायालय द्वारा जो है पारित किया गया। नंबर टू में इसमें कह रहा है जो है पॉइंट नंबर डिक्री की प्रमाणित प्रति के जो है साथ एक तरह के वरिष्ठ न्यायालय से एक प्रमाण पत्र जो है दाखिल किया जाएगा। यदि कोई जो है हो जो है जिस हद तक जो है डिक्री को जो है संतुष्ट या समायोजित किया गया है और ऐसा प्रमाण जो है पत्र इस धारा के तहत कार्रवाई के प्रयोजनों के लिए ऐसे संतुष्ट या समायोजन की सीमा निर्णायक प्रमाण होगी पूरी तरह से। ठीक, तीन पॉइंट में इसमें कह रहा है धारा सैंतालीस के प्रावधान डिक्री के प्रमाणित प्रति दाखिल करने से इस धारा के तहत एक डिक्री को निष्पादित करने वाले जिला न्यायालय के कार्यवाही पर लागू होंगे पूरी तरह से, और जिला न्यायालय ऐसे किसी भी डिक्री के निष्पादन से इनकार कर देगा। यदि यह है अदालत की संतुष्टि के लिए दिखाया गया है कि डिक्री धारा तेरह के खंड ए से एफ में जो है निर्दिष्ट अपवादों में से किसी के अंतर्गत आती है, तब जो है ये निष्पादित पूरी तरह से नहीं किया जाएगा। न्यायालय जो है न्यायालय जो है इसे इनकार कर देगा। स्पष्टीकरण दिया गया है। पारस्परिक क्षेत्र का अर्थ भारत के बाहर कोई देश या क्षेत्र है जिसे केंद्र सरकार आधिकारिक राजपत्र में अधिसूचना द्वारा इस खंड के प्रयोजनों के लिए एक पारस्परिक क्षेत्र घोषित कर सकती है और श्रेष्ठ न्यायालय किसी भी ऐसे क्षेत्र के संदर्भ में ऐसे न्यायालयों का अर्थ है जो उस उक्त अधिसूचना में निर्दिष्ट किए जा सकते हैं। दूसरा पॉइंट कह रहा है किसी वरिष्ठ न्यायालय के संदर्भ में डिक्री का अर्थ ऐसे न्यायालयों के किसी भी डिक्री का निर्णय से है जिसके तहत धन की राशि देय है, करों या इसी के तरह के जो है अन्य शुल्कों के संबंध में देय राशि नहीं है या जुर्माना या अन्य दंड, लेकिन किसी भी मामले में एक मध्यस्थता पुरस्कार शामिल नहीं होगा, भले ही ऐसे निर्णय या डिक्री के रूप में लागू हो पूरी तरह से। मेरे भाई ये चीज़ इस पे कह रहा है। धारा पैंतालीस कह रहा है, देखिए भारत के बाहर डिक्री या निष्पादन क्या है। इस लागू के पूर्वगामी खंडों में से जितना एक न्यायालय को जो है दूसरे न्यायालय को निष्पादन के लिए एक डिक्री भेजने के लिए सशक्त बनाता है, किसी भी राज्य में एक न्यायालय को केंद्र सरकार के प्राधिकरण द्वारा स्थापित किसी भी न्यायालय को निष्पादन के लिए एक डिक्री भेजने के लिए सशक्त बनाने के रूप में माना जाएगा पूरी तरह से कि इसमें पूरा अधिकार, पूरा राइट सब कुछ भरा हुआ। भारत जिसके लिए जो है राज्य सरकार से आधिकारिक जो है राजपत्र में अधिसूचना द्वारा इस खंड को लागू करने की घोषणा की है पूरी तरह से। ठीक, धारा छियालीस देखिए उपदेश क्या कह रहा है, जो है डिक्री धारण धारक के आवेदन पर डिक्री पारित करने वाला न्यायालय जब भी उस उचित समझे, उस जब भी उसे जो है उचित समझे अन्य न्यायालय को जो है एक उपदेश जारी कर सकता है और जो निर्णय ऋण से संबंधित किसी भी संपत्ति को जो है कुर्क करने के लिए ऐसी डिक्री को जो है निष्पादित करने के लिए सक्षम होगा, सिद्धांत में निर्दिष्ट है। नंबर टू इसमें पॉइंट दिए गए हैं। जिस न्यायालय को एक उपदेश भेजा गया है वह एक डिक्री के निष्पादन में संपत्ति के कुर्की के संबंध में निर्धारित तरीके से संपत्ति को कुर्क करने के लिए आगे बढ़ेगा। ठीक, उसे जो है कुर्क करने के लिए पूरी तरह से आगे बढ़ेगा, बशर्ते कि एक नियम के तहत कोई भी कुर्की दो महीने से अधिक के लिए जो है जारी नहीं रहेगा, ये जानिए। और जब तक जो है डिक्री पारित करने वाले न्यायालय के आदेश द्वारा कुर्की की अवधि को बढ़ाया नहीं जाता है या जब तक कि इस तरह के कुर्की के निर्धारण से पहले डिक्री या उस न्यायालय के स्थानांतरित नहीं की जाती है जिसके द्वारा डिक्री पारित की जाती है, अगर नहीं किया जाएगा तो कुर्की की जा चुकी है तो डिक्री धारक ने ऐसी संपत्ति की बिक्री के आदेश के लिए आवेदन किया है तब माना जाएगा। ठीक, ये सब सारी चीज़ें हैं। महत्वपूर्ण मामले हैं, देखिए कौन सा न्यायालय डिक्री निष्पादित कर सकता है। राम कुमार बनाम आप लोग का जो हजारीमल जो है आपका एन आई आर जो उन्नीस सौ इकसठ का जो है ये है, जो कि जो आपको जो है सिविल प्रक्रिया संहिता धारा के थर्टी एट के जो है प्रावधान इसमें दिए गए हैं पूरी तरह से। देखिए आप अच्छे तरीके से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और पढ़ लीजिएगा मेरे भाई। धारा थर्टी नाइन की प्रकृति और दायर और संहिता के आदेश जो है ट्वेंटी वन पर जो इसका प्रभाव पड़ेगा पूरी में। सलेम एडवोकेट बार एसोसिएशन बनाम आप लोग का जो भारत संघ का मामला है ये जानिए। और संहिता की धारा थर्टी नाइन के क्लॉज ए में भी पूरी तरह से इसे निर्धारित किया गया। अधिनियम ट्वेंटी टू द्वारा धारा जो है थर्टी नाइन के फोर में भी शामिल किया गया था इस प्रावधान को, ये पढ़ लीजिएगा। धारा थर्टी नाइन के प्रकृति दायरा और संहिता के आदेश ट्वेंटी वन पर इसका प्रभाव डालेगा। सलेम एडवोकेट बार एसोसिएशन बनाम आप लोग का संघ राज का ये तक केस था, ठीक। तो आप पढ़ लीजिएगा। ये भी डाला गया संहिता की धारा फोर्टी वन भी प्रभाव डालेगा। राजकुमार बनाम हजारीलाल एफ आई आर उन्नीस सौ इकसठ का ये मामला था, ठीक। I hope है कि आपको अच्छा लगा होगा, बढ़िया लगा होगा, सही से जानकारी मिल चुकी है। अपील से पर जो है संबंधित समान समान प्रावधान ये सब सारी चीज़ें ये अलग है मेरे भाई, ठीक। तो समझ में आया होगा पूरी तरह से, अच्छे तरीके से बढ़िया तरीके से जान गए होंगे और केस ला भी इसके सब तहत जो है जान गए। तो I hope है अच्छा लगा होगा। तो वीडियो लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि अच्छा था कि सही था, क्या दिक्कत थी, क्या प्रॉब्लम थी, और अधिक से अधिक लोगों के बीच में शेयर करिएगा। Thank you, tata, take care, bye bye, best of luck. हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ।